नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
आइए हम कुछ प्रश्न यहाँ पे हल कर लेते हैं जो कि हमारे पास इस प्रमेय पे आधारित है, जो कि केंद्र से एक समलंब द्विभाजक और जीवा के बीच के संबंध को बताती है। और वो ये बताती है कि अगर हमारे पास केंद्र से कोई हमने लंबवत रेखा एक भुजा पे या एक जीवा पे मैं कहूँ यहाँ पे खींची तो उस जीवा को वो दो बराबर हिस्सों में बांट देगी, या फिर मैं कहूँ कि वो उस जीवा की लंबसम द्विभाजक होगी। तो अगर मैं इस वृत्त की बात करूँ जो कि ये छोटा वाला वृत्त है, तो उसमें ये OL जो रेखा है वो BL और CL को बराबर हिस्से बना रही है, यानी कि BC जो एक जीवा है उसको दो बराबर हिस्सों में बांट रही है। और उसी प्रकार से अगर मैं सिर्फ बड़े वाले वृत्त पे ध्यान दूं तो ये जो O से हमने यहाँ पे लंबवत रेखाखंड खींचा है, ये AL और DL दो बराबर हिस्से बना रही है जीवा AD के। अब आइए प्रश्न पे चलते हैं। तो प्रश्न कह रहा है हमसे कि दी गई आकृति में दो संकेंद्रित वृत्त हैं जिसका केंद्र O है। संकेंद्रित का मतलब कि दोनों का केंद्र एक ही बिंदु पर है, बस दोनों की त्रिज्याएं अलग-अलग हैं। और यहाँ पे जो केंद्र हमें दिया गया है वो O है। L एक रेखा है जो कि दोनों वृत्तों को बिंदु A, B, C और D पर प्रतिच्छेद करती है। सिद्ध कीजिए कि AB बराबर CD है। अब देखिए हमें सिद्ध क्या करना है, आइए सबसे पहले ये लिख लेते हैं कि सिद्ध करना है कि AB बराबर CD है। और अगर हम आकृति से देखें तो AB का मान है AL A L minus B L और सी डी का मान है D L minus C L. मैं एक बार पुनः आपको दोहरा लेती हूँ कि ए बी जो है वो A L minus B L है और सी डी जो है वो D L minus C L है। तो वही मैंने यहाँ पे लिखा। अब अगर मैं किसी प्रकार से ये सिद्ध कर दूँ कि ए एल और डी एल बराबर हैं और बी एल और सी एल बराबर हैं तो मेरी समस्या हल हो जाएगी। जैसे आप ऐसा समझिए कि मेरे पास तीन और तीन यहाँ पे दो संख्याएँ बराबर संख्याएँ लिखी हैं और दोनों में से मैंने एक बराबरी संख्या अगर घटाई तो देखिए उत्तर भी बराबर आएगा, है ना। तो इसी प्रकार से अगर मेरे पास ए एल और डी एल बराबर हो गए और बी एल और सी एल बराबर हो गए तो दोनों तरफ उनके अंतर भी बराबर आएँगे। अब आइए देखते हैं कि पहले हम ए एल और डी एल के लिए कैसे देखेंगे। तो ए एल एवं डी एल के लिए, ए एल एवं डी एल के लिए अगर हम बड़े वृत्त में देखें तो लिख लेती हूँ मैं, बड़े या फिर दीर्घ वृत्त आप लिख सकते हैं। बड़े वृत्त में, बड़ी त्रिज्या वाले वृत्त में ओ एल जो है वो लंबवत है जीवा ए डी के, और इसलिए हम कहेंगे कि एल जो है वो मध्य बिंदु है, और चूंकि एल मध्य बिंदु हो गया, इसका क्या आशय हुआ कि ए एल बराबर डी एल है, ठीक है। और इसी प्रकार से आप अगर छोटे वाले वृत्त में देखें तो मैं लिख सकती हूँ कि बी एल एवं सी एल के लिए, जो कि हम छोटे वृत्त से देखेंगे तो छोटे वृत्त में, छोटे वृत्त में ओ एल जो है वो लंबवत हो जाएगा बी सी के, और जो कि फिर से हम बता रहे हैं कि एल जो है वो मध्य बिंदु है, और ये मध्य बिंदु किसका है, बी सी का है। तो जिससे हमें ये पता चल गया कि बी एल बराबर एल सी है। तो अगर मैं इसको कहूँ कि ये कथन ए है और ये कथन बी है, और ए माइनस बी अगर मैं करूँ तो ए कथन और बी कथन को अगर मैं घटाऊं तो A L minus B L दोनों की हमने बाईं ओर वाले पदों को घटा दिया, बराबर हो जाएगा D L minus C L, और A L minus B L कितना है ए बी, और ये आ जाएगा सी डी, और इस तरह से सिद्ध हो गया। एक और प्रश्न यहाँ पे देख लेते हैं, और प्रश्न कुछ इस प्रकार से है कि दो पाँच सेंटीमीटर और तीन सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले वृत्त, तो आइए पहले मैं एक बड़ा वृत्त बना लूं और एक छोटा वृत्त बना लूं, और दूसरे वृत्त के बारे में क्या कह रहे हैं कि दो बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करते हैं। तो ये दोनों ही जो वृत्त हैं वो दो बिंदु पे प्रतिच्छेद कर रहे हैं।
यदि इनके वृत्तों के केंद्र के बीच में चार सेंटीमीटर की दूरी है तो इनके केंद्रों के बीच में चार सेंटीमीटर की दूरी है तो इनकी उभयनिष्ठ भुजा की लंबाई ज्ञात कीजिए। असल में यहाँ भुजा नहीं, जीवा होना चाहिए। जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो इनकी उभयनिष्ठ जीवा कौन सी होगी? ये वाली हो जाएगी। ठीक है, और हमें इसकी लंबाई ज्ञात करनी है। मान लेते हैं कि ये छोटा वृत्त है जिसका तीन सेंटीमीटर है त्रिज्या और ये बड़ा वृत्त है जिसका पाँच सेंटीमीटर है त्रिज्या। तो ये पाँच सेंटीमीटर, ये तीन सेंटीमीटर और ये वाली जो दूरी हमें ओ और ओ डैश के बीच में दी गई है वो हमें बता दी गई है कि चार सेंटीमीटर है। अब हमें इसकी जो उभयनिष्ठ जीवा है उसकी लंबाई ज्ञात करनी है। तो मान लेते हैं कि उभयनिष्ठ जीवा जो है वो पी क्यू है। तो ये पॉइंट जो होगा पी एम पॉइंट जो होगा ये मध्य बिंदु हो जाएगा, ये हमें पता है, है ना। तो क्योंकि अगर हम ओ एम को देखें तो ओ से एम अगर हम जोड़ रहे हैं तो ये लेखा लंबवत होने की वजह से कैसी हो जाएगी, इसकी समद्विभाजक ही होगी। और चूंकि ओ डैश से भी हम इसको जोड़ रहे हैं तो फिर से ये जो है वो समद्विभाजक हो जाएगी। तो अगर हम कहें कि हमें पी क्यू निकालनी है तो हम पी एम निकाल लें और उसका दो गुना कर दें तो भी हमारा काम चल जाएगा। तो अब प्रश्न आता है कि हम पी एम कैसे निकालेंगे। तो आइए देखते हैं हम पी एम कैसे निकालेंगे। तो लिख लेते हैं पी एम के लिए। तो पी एम के लिए हमारे पास कौन कौन से दो त्रिभुज हैं, ओ पी एम एवं त्रिभुज ओ डैश पी एम। तो यहाँ पे हमारे पास ये पूरी दूरी चार दी गई है। अगर मैं इस दूरी को x मान लूँ तो ये वाली दूरी जो है मेरे पास चार माइनस एक्स हो जाएगी। तो सबसे पहले अगर हम त्रिभुज ओ पी एम में देखें तो तीन का स्क्वायर बराबर हो जाएगा पी एम का स्क्वायर प्लस एक्स स्क्वायर, और कैसे, पाइथागोरस प्रमेय के प्रयोग से। और इसी प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि हमारे पास एक्स स्क्वायर का मान आ जाएगा नौ माइनस पी एम स्क्वायर। फिर मैं दूसरे त्रिभुज की बात करूं जो कि ये वाला त्रिभुज है, त्रिभुज ओ डैश पी एम, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पाँच का स्क्वायर बराबर आएगा पी एम स्क्वायर प्लस चार माइनस एक्स के पूर्ण वर्ग के, और ये आ जाएगा पच्चीस बराबर पी एम स्क्वायर प्लस इसको हम करेंगे तो सोलह प्लस एक्स स्क्वायर और साथ में माइनस आठ एक्स। अब मुझे क्या करना है कि मुझे किसी प्रकार से एक पद को घटाना है। अगर मैं यहाँ पे एक्स स्क्वायर का मान रख भी देती हूँ तो मेरे पास ये एक्स बच जाएगा आठ एक्स के साथ में। तो एक अच्छा तरीका होगा कि अगर मैं इस वाले चरण पे ध्यान ना दे करके सीधे ये लिखूं कि पी एम स्क्वायर का मान होगा नौ माइनस एक्स स्क्वायर और इसका प्रतिस्थापन यहाँ पे कर दूं तो देखिए क्या होगा।
प्रतिस्थापन करने से nine minus x square plus सोलह plus x square minus eight x आ जाएगा। और देखिए यहाँ पे अब मेरे पास एक पद पूरा कम हो गया, एक तो पी एम स्क्वायर पद कम हो गया, दूसरा एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर भी जो है वो कट गया। और अब मेरे पास आ गया पच्चीस बराबर पच्चीस माइनस आठ एक्स, और दोनों तरफ़ से अगर मैंने पच्चीस घटा दिया तो मेरे पास आ जाएगा आठ एक्स बराबर शून्य के, जिसका मतलब है कि एक्स का मान शून्य आ रहा है। तो x का मान शून्य आने का ये मतलब हुआ कि पी एम का मान जो है वो नौ माइनस शून्य पी एम स्क्वायर का, तो पी एम का मान जो है वो वर्गमूल आ जाएगा नौ के, जो कि तीन के बराबर है। तो जब पी एम तीन के बराबर है तो पी क्यू का मान हो जाएगा दो गुना तीन यानी कि छः सेंटीमीटर। बहुत ही ज़रूरी प्रश्न है ये, और इसको हल करने का ये तरीका हमने यहाँ पे देखा।